शिव किर्पा होने के बारा शुप संकेत नमबर एक, जब शिव किर्पा व्यक्ति पर होती है तो उसे भविश्य की घटनाओं का पूर्वा भास होने लगता है नमबर दो यदे किसी व्यक्ति पर शिव किर्पा है तो वह जो भी वाणी बोलता है तो वह सत्ते हो जाती है नमबर तीन शिव किर्पा होने पर आपके बिगड़े हुए काम बनने लगते हैं और जीवन की जो भी समस्याई हैं उनका कोई ना कोई हल या कोई ना कोई उपाए आपको नजर आने लगता है लेकिन ऐसा ज्यादा तर तब होता है जब आप शिव भक्ति में लीन होते हैं और बहुत कहरे ध्यान में डूबे होते हैं नमबर चार यदि किसी के जगाए बिना किसी अलारम के आपकी नीन ब्रह्म मूरत में खुलने लगती है तो समझ जाए कि आपके उपर शिव किर्पा बनी हुई है नमबर पांच सपने में शिवलिंग नजराए या शिवलिंग पर जल अर्पित कर रहे हो तो यह बहुत बड़ा संकेत है इसका मतलब है आप बहुत भागेशाली हैं कि भगवान शिव के दर्शन हुए नमबर छे यदी सपने में पहार पर खुद को चड़ते हुए देखते हैं तो यह भी शुप संकेत माना जाता है नमबर साथ यदी सपने में आम का पेड़ दिखाई देता है तो इसका मतलब है आपको जीवन में तरक्की मिलने वाली है नमबर आठ यदी सपने में भगवान शिव का मंदिर दिखाई दे तो आपको बहुत ही जल्द बहुत पड़ी खुशकबरी मिलने वाली है नमबर नो सपने में कोई भी मंदिर दिखाई दे तो भगवान शिव की किरपा आप पर होने वाली है 10. सपने में गाएं का दूद दिखाई दे तो इसे सुक समर्धी का परतीक माना जाता है 11. सपने में गुलाब का फूल दिखाई दे तो आपको किसी काम के लिए शुप संकेत मिल रहे हैं नमबर बारा, सपने में डमरू अगर दिखाई दे तो समझे जीवन की सभी बाधाएं दूर होने वाली हैं। दोस्तो अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो कमेंट में ओम नमस्शिवाय जरूर लिखें। आपका भौध भौध धन्यवाद।